तो कि नमस्कार में अमें धीवेदी अब सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल पावर अनुपी पर और मेरे साथ है भारतिय गारी क्योंकि बहुत साइ की गारी भारतिय गारी वोलने लगे हैं और मैं ने मिते amend ुच्व भावो पार्ट वडो कि भार्र के करते हैं कि इस थी मांफिक चलाने में कैसी है और क्या देश भक्ती की भावना जाकती है जो आप इसे चलाते हैं पूरा जिक्र होगा इस वीडियो में तो पूरा वीडियो जरूर देखके जाएगा अगर आप उसे कुछ पूछना चाहते हैं जुड़ना चाहते हैं तो कॉमेंट बॉक्स में लिखिए या फिर मेरे इस्टाग्राम पर सीदे चले मेरा इस्टा हैंडल है आमेर डॉट दिवेद जब जीरो दिया मेरे भारत ने दुनिया को तब गिनती आई और तारों की भासा भारत ने दुनिया को पहले शिखना उगा तो वैसी आपको बता दू कि अभी मैं जिस गारी के साथ कढ़ा हूं भारती रंग में रची बसी हुई है और यसका नाम टाटा मोटर्स है और हैरियर जो आप देख रहे हो ये दिमागी जो अतौट परकर देखेंगे तो पुरी तरीके से भारतियता की बड़ी पहचार मन चुके है लेकिन इसमें जो पूरी दुनिया समाई भी है यानि कि जो फीचर्स आपको विदेशी कारों में मिलते हैं उससे बहतर अंदाज मे बहुत सारे फीचर्स आपको हैरियर में मिलते हैं और जो लोग मेरे दर्शक पसंद करते हैं कि टाटा की गाडिया खरीदो टाटा की यह चीज लो चलो मैं बताता हूं मैं अपने तरफ से नहीं बोल रहा हूं कि आप ही खरीदो यही टाटा की गाड़ी खरीदो लेकिन यह जिक्र करते हैं लंबाई का लंबाई का जिक्र करता दो इसके जो कुल लंबाई है 4.6 मीटर है यानि कि लगबग 4.5 मीटर से लंबी है ये गारी और इसमें जो दो हैंडल मिलते हैं इस पर क्रोम की पट्टी नजर आएगी बाकी आपको साइड में जो पूरा मिलेगा ये इस पर पहले वीडियो देखा होगा कि मेरे एक दर्शक ने इस गारी को इसलिए खरीद देखी थी दिसकवरी देखी थी थी इतने फिदा हुए कि उनके उनका बज़ेट इतना नहीं था को इसका अन्दाज उन्हें कुछ उसमें रचा बसा नजर आया तो अब आपको उता और जब आप चाबीजे से बंद करेंगे तो बंद हो जाते हैं अगर मैं पाहियो की बात करूँ जिसमें एलोई वील दिये गए हैं तो इसके साथ में इसके पहले मैं एलोई वील पर जाओंगा मैं आपको जिक्र कर देता हूँ यहां पर जो आपको क्लैडिंग मिलती है यह पूरी गारी को चारो तरफ से घेरे हुए यह पूरी क्लैडिंग आपको यहां से मिल निकलती हुई आगे से होती हुई पूरी गारी को कबर कर रही है तो आपको यह काले रंकी क्लैडिंग मिलेगी और जो आपको ये विल मिलता है इसमें आपको एक एलोई विल है डायमंड कट डिवल टोन है और 17 इंच के हैं और बहुत अच्छे से इस पर भब रहें तो माते की बिदिया बात होती है जब भारत माता की बात होती है तो आपको इसमें क्या-क्या नजर आता है क्योंकि आपने टाटा का जब जब करी लिया है भारती आता से जोड के तो आपको दिखाता हूँ आपको मेकर इंडिया मिलेगा तो मतलब इसके जो जो जनन के ये मिल जाती है और साथ ही इसका एक ही जगे मिलेगा आपको पुरा ये हैड लैम्प और फॉग लैम्प की जगे दी गई है एक जगे बनाई गई है और एक अलग आकरिती इसमें उकेर जाती है जिससे आप बहुत कुछ जोड़ सकते हो अपने अंदास से लोग इसे लाइक करते हैं और इस पे साथ ही जैसे आप यहां से बढ़ोगे लेडी डियाल से निकलता हुआ ये आपको ग्रिल मिल जाता है टाटा का और बीच में टाटा का लोगो बैठा हुआ है और आपको ये बहुत अच्छा एर डैम्प मिलता है और ये एक खुबसूरत अंदास तो देता ही है अपनी ब्याओ हरिकता भी यहां पर साबित कर जाता है तो यहां पर भी आपको पूरी भारतियता नजर आएगी तो हम भारतियता भी तलाश रहें डिजाइन को का जिक्र करते करते इस हैरियर में तो दोस्तों आईए बात करते हैं इसके इंजन की और आपको खोल के भी पैकेजिंग देखना भी जरूरी है अगर आप बात करते हैं इसकी तो अगर बॉनेट खोलना है ना तो यह हलका सा उपर दबा दीजिए यह भी जानना जरूरी है आपके लिए एक छोटा सा शॉट भी लगाने की कोशिच करूँगा और यह उपर चला जाएगा इसे यहां के दार है अगर आप जिक्र करेंगे पर्फॉर्मेंस साइट से और इसकी जो पैकेजिंग आपको मिलती है यह भी बहुत लाजवाब है फोर स्लेंडर इंजन है और बखू भी इसमें दिया गया है यह 350 एनम का टॉर्क भी देता है तो दोस्तों बात करते हैं है रियर के रि पूरा होता है मतलब यह क्रमबधता आपको इसमें नजर आएगी और टेल लैंप मिक्स हैं इसमें आपको हैलोजन बल भी नजर आएंगे और यह LED भी है और इसके साथ ही आपको यहां पर एक LED माउंट भी मिल जाता है जो कि जब पीछे कोई अगर आप ब्रेक लगा रहे ह है तो यहां से पता जल जाता है इसकी रोशनी से और इस पर एक जो स्पाइलर दिया गया है यह भी बहुत खूबसूरत लग रहा है इस हैरियर पर और यह भी आपको डिवल टोन के साथ मतलब डिवल टोन में ही यह मिक्स मिलेगा तो यह वाला पूरा पोर्शन आपको बढ़ाता है और साथ यहां पर आपको जो यह बंपर मिलेगा इसमें पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे एक दो तीन चार और साथ ही यहां पर एक बढ़िया कैमरा मिल गया है जो की बढ़िया क्वालिटी देता है आपको जब आप रिवर्स कर रहे होते हैं गारी उस समय और इसकी रिमोट की चावी भी आपको दिखाता हूं भी तो यह अंदाज आपको यहां पर मिलेगा यहां पर इसके नहीं मिलेगा यहां पर आपको और सारी चीजे मिल जाएगी एक सामान रखने के जगे मिल जाती है लेकिन यहां पर मिलेगा तो इसको मैंने खोल के कई ग हाँ तो आपको यह निकालने के लिए जगे दी गई है और आप इसको खोल कर जब जुरुरत पड़े तो यूज कर सकतें तो दोस्तो मैं इसके रेर सीट पर रा गया हूं यह है और आपको तादू यहां पर बैठा हूँ तो आप सुच रहे हों कि इस पर अपर पिलर पर पर इस इबेंट दिये गए गए अलाग अदाज भी दिये गए हैं साथ ही आपको एक क्रोम का यहां पर फिनिश मेलेगा यहां पर मोबाइल वगड़ा रख सकते हैं यहां पर सामान रखने की जगे दे गए है साथ ही आर्म रेस्ट दिये गए हैं और इसमें आपको कफोल्डर भी यहां पर रखने की जगे मिल जाएगा अगर दो लोग बैठे हैं तो बहुत ही आराम दायक गारी बन जाती है लेकिन अगर तीन लोग बैठेंगे तो इसे उपर उठा में हैं में जाने है और देखने हैं और इसमें आपको लेकर एकyes में की कौई कंपही महीं तो इसे लोग बहुत पहुत प About 2-7 दो अधिये आपर नीचे पानी जगे नगा लग लेए आर कर शक्ते में लेकिन दोस्स शीन τις अपने आपको इसे टिखा नहीं कर दिखाने की यह इसके नीचे आपको सॉकेट मिल जाएगा जहाप मोबाइल चार्जिंग के लिए बेवस्ता दी गई है तो आप इस गारी में बैट रहे हैं तो इसके नीचे आप ध्यान से देखिएगा तो यहां पर जब हात लगाएंगे तो पता चलेगा जुक्के लगाना पड़ेगा यह थोड़ा ऊपर रहता तो मुझे लगता है ज्यादा अच्छा रहता क्योंकि लोगों को नजर तो आता तो दोस्तों मैं इसके ड्राइविंग सीट पर आ गया हूं आपको शुरुवात इससे करता हूं इसके स्टीरिंग फूइल पर आपको इस तरफ जो बटन मिलेंगे यह आपको सारे ओडियो कंट्रोल वाले बटन मिलेंगे यहां से आप फोन भी उठा सकते हैं फोन कनेक्ट भी कर सकते हैं वाइस रिकनिशन का बटन भी यहां पर दिया गया है इस तरफ जब आएंगे तो आपको क्रूस कंट्रोल वगरा मिल जाएगा और डिस्प्ले यहां कर्व इसमें देने की कोशिश की है बहुत मज़ेदा लगता है इसमें आपको हर्मन कार्डिन का म्यूजिक सिस्टम मिलता है और यह जो इसको इन देख रहें आप टच स्क्रीन जो है यह आठ हिंच की है इस पर एंडॉइड आटो और एपल कार प्ले इस सब की दिवस्था दी गई है और इसी पर नजदा राजता है जब आप गारी पाक कर रहे होतों तो एक ब्यूग पीछे वाला मिल जाता है पीछे वाले के साहरे और यहां पर कुछ बटन भी दिए गए हैं यहां से अगर आपको टच नहीं चुना है तो यहां से आप मैनोली इसको अपने चै अब आपको मिलता है जो कि बहुत ही मज़ेदार है जिकर करेंगे परफॉर्वेंस में सिक्स स्पीड है टाटा मोटरस ने अपने इस गाड़ी में तीन राइबिंग के मोट दिये हैं एक तो आपको बेट कंडिशन के अलगाप लगा सकते हो और साथ ही ऑफ रोड़िंग के हैंड ब्रेक मिल जाता है उठाने में थोड़ा आजीब लगेगा लेकिन इसमें दिया गया है और इसी के बगल में आपको कफ होल्डर मिल जाते हैं और यहां पर भी एक बारा बोल का सौकेट इसमें मिलेगा थोड़ा सामान अगरा रख सकते हैं और इसमें अगर आप पी वाला जिसे आप होन चार्ज कर सकते हैं और क्या चीज़ें इसमें भी दिखाता हूं आपको आपको एक बड़ा सा यह यह ग्लोब बॉक्स दिया गया है यह भी ठंडा रखेगा पानी वगरा की बोतल रखना चाहेंगे और एक सिल्वर एक्सेंट यहां से शुरू होता और वहां तक जाता है बीच में थुरा यहां पर कट होता है और जो इसका स्टेरिंग वील है इसे टिल्ट भी कर सकते हैं और यह टेलिसकोपिक भी है यह भी आप इसमें पाएंगे अगर आप हैरियर खरीते हैं साथी सन रूप खोलने के लिए यहां पर सारे बटन दिये ग तो आपको दिखाऊंगा इसे खोल के तो कुछ नहीं करना है एक्स्ट्रीम राइट में आप ऐसे करेंगे कि डबल प्रोडेक्शन वाला है तो यह जाएगा पीछे तक क्योंकि यह पूरा पीछे तक जाने में पर वक्त लगाएगा तो वन टच किया आपने पीछे जाना श आपको विए सकते हैं बंद करना है बंद करने में पी आपको प्रोससर दिखा दिता हूँ इस रइवाल बटन दबा दीजिए और इसे बंद होने दीजिए जो बंद सो इसके बाद में घाई तो दोस्तों आईए चला कर देखते हैं इस हैरियर को और आपको आता तो जिसका बेरियंट है एक प्लस है और यह आटोमेटिक के साथ आता है इसमें दिया गया है हुंड़ी सोर्स 6-speed automatic gearbox और यह बहुत ही refined है और यह सबसे बड़ा बदलाओ है अब तक जो आपने हैरियर देखा था जो मने आपको चलाया था जो आपने रिव्यू देखा था वो मैनूल वाला था लेकिन यह आटोमेटिक के साथ आ गया है और लोग इसका इंतजार कर रहे थे इसमें जो बड 802-liter का डीजल एंजिन और यह देता है 170 bhp की शक्ति वा 350 अपार टॉर्क अपार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यह गाड़ी टॉर्क से भरी हुई है और जो आप से चलाना शुड़ू करते हो ना एक तो आपको पता नहीं जलता है गेर शिप्ट कहां पे कर रहा है कि लेकिन अपनी इतनी चीजों के साथ ही यह बहुत सारी ब्यावारिक्ता को अपने में सामेटे हुए है और जब आप चला रहे होंगे इस गाड़ी को इस गाड़ी को तो आपको पता चलेगा कि कितनी अलग है बंपर टू बंपर ट्रैफिक की बात करें तो आपको बता दूगी यह गाड़ी उसी के लिए बनी है और आटोमेटिक का इसी लिए हैरियर में लोग इंतजार कर रहे थे और जैसे ही इस पे कुछ चीजे घर्टी से आपने बेल्ट नहीं लगाया तो आपको तो बजर मिली और यह सब कुछ मैं बता सकता है कि मैं इस गाड़ी को काफी चला लिया है बहुत सारे इंफॉरमेशन आपको इसके डिस्प्ले पर मिलता रहता है और इसका डिस्प्ले पूरे इंफॉरमेशन से भरा हुआ है इसके आपको प्रोट रेबल पता चल जाएगा एंप टूरी रेंज भी पता चल जाती है कि कितनी है वो इस पर नजार आता रहता है अगर एक गाड़ी में इतना कुछ हो तो आप कुछ हो सकते हैं कि उसमें बहुत सारी चीजें आपको दे दी गई हैं यह हैरियर अलग है यह है इंडियन है यह है एडवांस है और यह आपके चेहरे पर इसलिए बड़ा इसमाइल चोड़के जाती है कि देखो इंडियन कंपनिया भी बहुत एडवांस तरीके से आगे बढ़ रही है तो परफॉर्मेंस के तरफ से मैं इतना बोलूँगा कि अगर आप इसे चलाएंगे तो आपको बढ़िया माइलेज भी मिल जाता है माइलेज कितना अगर आप सवाल करेंगे मुझसे तो अगर बंपर टो बंपर ट्राइफिक जिसके लिए आटोमेटिक दिया गए उसमें चलाएंगे तो मुझे रहता कि 12 से ज्यादा का माइलेज आपको मिलने वाले तो जो कंपनी दावा करती है ओ माइलेज है 15.5 km प्रति लीटर अ मनुरेंजन का इसमें पूरा खयाल रखा गया है इसमें आपको जेबेल के 9 स्पेकर मिलते हैं जिसके अलग-अलग स्पेसिफिकेशन है मैं उसमें नहीं जा रहा हूं और हर्मन कारडन का इसमें मुझसिक सिस्टम दिया गया है और यह बहुत ही एडवांस है तो इसकी अग 50 फीचर्स की बात करें तो आपको बता दूँ इस गाड़ी में आपको छे अर्वाइग मिलते हैं चारो तरफ से आप सुरक्षित हैं और सुरक्षित इसलिए है क्योंकि हैरियर के आप बहुत सारी वीडियो और देखेंगी यूट्यूब पे तो उसे आपको पता चल जाए और जो आपके लिए बहुत सारे माइने रखती हो और यहां के प्रती इस देश के प्रती अगर आप अपनी देश भावना दिखाना चाहते हैं तो टाटा की ये हैरियर आपका स्वागत करती है लेकिन आपको कुछ चीजियों से कंप्रोमाइज करना पड़ेगा वो चीजि आगे भड़ रहा है आगे भड़ कर हम बहुत साई टेक्नलुजिय की रास्ते पर आगे निकलते हुए आप नए शिखर के तरब भड़ रहे हैं तो हो सकता है आने वाले वक्त में हमारी पार आईसी गाडिया हूँ जो सबसे दुनिया में सबसे बैटर हूँ तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपसे बिदा लेता हूँ अगर आप मेरे से कुछ रह गया है जो मैं नहीं बता पाया आपको तो आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर आईए amit.dvd मेरा इंस्टा हैंडल है वहाँ पर सवाल करिये और जवाब पाईए